विद्युत कर्मचारियों का खुला ऐलान नहीं करेंगे कोई काम। विद्युत विभाग का अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन जारी। वेतनमान तथा अन्य मांगों को लेकर तीन दिनों से धरने पर बैठे विद्युत कर्मचारी। तीन दिन बीतने के बाद भी अभी तक सरकार ने नहीं ली कोई सुध। विद्युत कर्मचारियों में भरा जबरदस्त रोष। बिजली खराब होने पर नहीं करेंगे ठीक। इमरजेंसी सेवाओं को तत्काल प्रभाव से किया जाएगा ठीक। जब तक नहीं मांगे पूरी होंगी तब तक करेंगे धरना प्रदर्शन। Sitapur से हरिओम अवस्थी की ये रिपोर्ट Dainik Bhaskar.
बिजली विभाग एक ऐसा जिसके कंधों पर इस समय पूरी जिम्मेदारी ठहरी हुई है। अगर यह ठप हो जाए तो कोई भी काम नहीं हो सकता है, चाहे वह घरेलू हो या बाहर हो। लेकिन आज इन्हीं कर्मचारियों के ऊपर भय का माहौल व्याप्त है। कर्मचारियों का कहना है कि हमारे विभाग के उच्चाधिकारी एक ऐसा माहौल पैदा कर रहे हैं जिससे कर्मचारियों में भय का माहौल है। यही नहीं, वेतनमान को लेकर भी कई अवधारणाएं ऐसी हैं जो चिंता का विषय बनी हुई हैं। कई बार यहाँ से लेकर uttar pradesh और केंद्रीय सरकारों से भी वार्ताएं हुई, लेकिन इनका कोई भी नतीजा ढाक के तीन पात रहा, कोई भी मतलब नहीं निकला। आवाज़ पे आवाज़ लगाई, गुहार पे गुहार लगाई, लेकिन कर्मचारियों की आज तक सुनी नहीं गई। ये बीते तीन दिनों से यहाँ पे मौके पर बैठे हुए हैं, लेकिन इनकी पुकार अभी तक किसी ने नहीं सुनी है। इन्होंने अंत में यही निर्णय ले लिया कि ये कार्य बहिष्कार पर उतर आए हैं और इनका कहना है कि अगर कहीं भी बिजली खराब होती है, समझ लीजिए अच्छी तरीके से, अगर कहीं भी बिजली खराब होती है तो उसे ठीक नहीं किया जाएगा। अब सवाल ये उठता कि अगर ये ठीक नहीं किया जाएगा तो फिर बिजली कैसे मिलेगी। चलिए हम इन्हीं के साथ में विद्युत कर्मचारी संघ के साथ में मौजूद हैं जो आज ये तीन दिनों से बैठे हुए हैं। मैं सीधे उनके पास चलता हूं और जानकारी लेता हूं कि क्या पूरा मामला है, आखिर क्यों आंदोलन पर ये बैठे हुए हैं और ये कब तक चलेगा, अगर आ, क्या इनकी वार्ता हो रही है अथवा नहीं हो रही है। सर, शुभ नाम क्या है आपका?
मैं हिमांशु पटेल हूँ और मैं संयोजक हूँ विद्युत कर्मचारी संयुक्त संघर्ष समिति का।
क्या पूरा मामला है आपका?
तो मामला ये है कि हम सत्रह तारीख से ही हमने एक मांग पत्र, जिसमें हमारी कई मांगे हैं, जिस जैसे कि जो कार्य का वातावरण प्रबंधन द्वारा कई सालों से बनाया जा रहा है। दूसरा अगर देखें तो पुरानी पेंशन की मांग, प्लस जो बोनस हमें मिलता है जो uttar pradesh सरकार देती है, वैसी वो मांगे। ऐसी कई कुल मिला के पंद्रह मांग पत्र, पंद्रह मुख्य मांगों का एक मांग पत्र हमने चेयरमैन साहब को दिया था सत्रह तारीख को। तो आज हो गए हैं लगभग ग्यारह से बारह दिन।
अभी तक उनका ना कोई संतोषजनक हमें आश्वासन मिला है। तो हमने 28 तारीख से एक और बैठक हुई थी, उसमें भी कोई संतोषजनक आश्वासन नहीं दिया गया। 29 तारीख से हम कार्य बहिष्कार पे हैं। 29 तारीख को हमने शाम को एक मशाल जुलूस भी निकाला था, सभी जिलों में निकला था। उसी के क्रम में हमने Sitapur भी निकाला था, सभी जिलों में निकला था। उसी के क्रम में हमने Sitapur में भी डिवीज़न फर्स्ट से लेकर ट्रांसपोर्ट चौराहे तक निकाला था और अपना संदेश ऊपर तक प्रबंधन तक पहुंचाया था कि हम
तो पूर्ण रूप से आप लोग कार्य बहिष्कार पे हैं?
जी, हम पूर्ण रूप से कार्य बहिष्कार पे हैं। सिर्फ और सिर्फ जो हमारे सब स्टेशन ऑपरेटर हैं पावर हाउसेस पे, वो ऑपरेट कर रहे हैं पावर हाउस। जब तक हड़ताल की कोई स्थिति नहीं उत्पन्न होती वो तब तक वहाँ पे उपस्थित हैं। कोई भी इमरजेंसी सर्विस जैसे कि हॉस्पिटल हो गया, कोर्ट हो गया या अदर मेडिकल इमरजेंसी सर्विसेज जहाँ पे बिजली देना बहुत ज़रूरी कार्य है, वहाँ पे हम उसकी मेंटेनेंस कर रहे हैं। अन्यथा की स्थिति में अगर कोई लाइन ख़राब हो जाती है तो हम उसका बी डी ब्रेकडाउन भी अटेंड नहीं करेंगे।
सर, सुनने में आया है कि अगर कहीं भी जनपद में बिजली गड़बड़ होती है या ख़राब होती है तो आप लोग उसे ठीक करने भी नहीं जाएंगे।
देखिए, जो हमारी मांगे हैं, प्रबंधन हमारी मांगों को पूरा नहीं कर रहा है। हम लोग तो सदैव उपभोक्ता हित में रहे, लेकिन हमारे आज ये पुरानी पेंशन योजना है, समयबद्ध वेतनमान योजना है और हमारे जो संविदा कर्मी जो सात आठ हज़ार पे नौकरी कर रहे हैं, हम उनको नियमित करने के लिए आज बैठे हैं। किस तरीके से आप विभाग की जानते हैं, आप ये इसेंशियल विभाग है और हम लोग रात दिन काम करते हैं, परंतु प्रबंधन जो है उसने एक भय का माहौल, हमारे यहाँ कर्मचारियों की संख्या कम है, भर्ती नहीं हो रही है, भय का माहौल उत्पन्न किया है। जो हमको सुविधाएं मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही हैं। आज uttar pradesh पावर कॉरपोरेशन के जितने कर्मचारी अधिकारी हैं भय के माहौल में जी रहे हैं और इतना बड़ा विभाग है जो पूरा देश इस विभाग पे चल रहा है, एक पूरे देश की जो अर्थव्यवस्था है इसी विभाग पर टिकी हुई। वहाँ के कर्मचारी अधिकारी अगर परेशान है तो ये सब प्रबंधन की ये नाकामी है, जो अपनी नाकामी को छिपाने के लिए हम लोगों पे।
ये आपका कार्य बहिष्कार जो आंदोलन चल रहा है कब तक चलेगा?
ये जब तक हमारी मांगे नहीं मानी जाएंगी और हमारे जो संघर्ष समिति के जो उच्च अधिकारी लोग हैं जब तक उनका निर्देश नहीं प्राप्त होगा तब तक ये चलती रहेंगी।
विद्युत कर्मचारी संयुक्त संघर्ष समिति ने दो टूक शब्दों में प्रबंधन को चेतावनी दे दी की है कि अगर हमारी मांग पूरी नहीं की जाएगी तो वो इसी तरीके से मैदान में डटे रहेंगे, लड़ाई चाहे जितनी बड़ी आर पार की हो। उन्होंने एक बात और कह दी है कि इमरजेंसी की कोई भी सेवा नहीं रोकी जाएगी, जैसे अस्पताल आदि वगैरह में मानवता के नाते संवेदनाओं को देखते हुए वहाँ किसी भी प्रकार की अगर कोई गड़बड़ी होती है तो उसे तत्काल ठीक किया जाएगा, वहाँ कोई भी अवरोध उत्पन्न नहीं किया जाएगा। अब देखना यह है कि इन विद्युत कर्मचारियों जो आज कई तीन दिनों से लगातार डटे हुए हैं, इनकी आवाज़ वहाँ तक पहुँचती है या नक्कार खाने में तूती की तरह दब जाती है।